आप देख रहे हैं Janwani news top 20, sponsored by Shobhit university Meerut.
Shobhit University, empowering nation through education.
नमस्कार, स्वागत है आपका Janwani डिजिटल न्यूज की दुनिया में। मैं हूं आपके साथ अजीत आनंद। आइए नजर डालते हैं दिन भर की खास खबरों पर। हिमाचल प्रदेश में विधानसभा चुनाव की वोटिंग खत्म, अब 8 दिसंबर को आएंगे नतीजे। हिमाचल प्रदेश में वोटिंग खत्म हो गई है। सभी अड़सठ सीटों के नतीजे 8 दिसंबर को आएंगे। लोगों ने बढ़ चढ़कर मतदान में हिस्सा लिया। 60 फीसदी से अधिक मतदान होने की खबर मिली है। बिपाशा करण सिंह के आंगन में आई लाडली, शादी के छह साल बाद गूंजी किलकारी। हिंदी सिनेमा की अभिनेत्री बिपाशा बसु ने शनिवार को बेटी को जन्म दिया है। बिपाशा 46 साल की उम्र में मां बनी हैं। बता दें कि बिपाशा बसु और करण सिंह ग्रोवर सिनेमा जगत के पावर कपल हैं और अब फैंस सोशल मीडिया पर दोनों को बधाई दे रहे हैं। मधुसूदन मिस्त्री ने पीएम मोदी को कहे अपशब्द, बढ़ सकती हैं कांग्रेस की मुश्किलें। कांग्रेस नेता मधुसूदन मिस्त्री ने प्रधानमंत्री के लिए अपशब्दों का इस्तेमाल किया है। इसके बाद कांग्रेस की मुश्किलें बढ़ती दिख सकती हैं। जानकारों का कहना है कि चुनाव से ठीक पहले पीएम मोदी पर टिप्पणी चुनाव पर असर डाल सकती है। चोरी के आरोप में दो युवकों को खंभे से बांधकर पीटा, ईंट और डंडों से बरपाया कहर। बिहार के मुजफ्फरपुर में दो युवकों की चोरी के आरोप में भीड़ ने उन्हें पकड़कर एक खंभे से बांधकर ईंट, पत्थर और डंडों से जमकर पीटा। इस घटना का वीडियो वायरल हो गया। हालांकि पुलिस ने दोनों को मुक्त कराया और अपने साथ थाने ले गई। मेलबर्न में फाइनल के दौरान भारी बारिश के आसार, आईसीसी ने प्लेइंग कंडीशन में किया बड़ा बदलाव। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट काउंसिल ने पाकिस्तान और इंग्लैंड के बीच रविवार को होने वाले फाइनल को लेकर प्लेइंग कंडीशन में बड़ा बदलाव किया है। दरअसल रविवार को मेलबर्न में भारी बारिश की संभावना है। उस दिन पंचानवे प्रतिशत बारिश होने की संभावना बताई जा रही है। तमिलनाडु में मंजूर नहीं ईडब्ल्यूएस आरक्षण, भाजपा अन्ना द्रमुक ने किया बैठक का बहिष्कार। तमिलनाडु के सत्तारूढ़ राजनीतिक दलों को गरीब सवर्णों को 10 फीसदी आरक्षण देना मंजूर नहीं है। सीएम एम के स्टालिन द्वारा बुलाई गई सर्वदलीय बैठक में 103वें संविधान संशोधन विधेयक को ठुकरा दिया गया है। विधानसभा चुनाव से पहले 200 स्थानों पर छापेमारी, एटीएस व जीएसटी की टीम ने चलाया अभियान। गुजरात में विधानसभा चुनाव से ठीक पहले छापेमारी हुई है। राज्य एटीएस और जीएसटी के अधिकारियों ने 200 स्थानों पर छापेमारी की है। छियानवे लोगों को हिरासत में भी लिया गया है।
छाछठवें दिन शुरू हुई भारत जोड़ो यात्रा। महाराष्ट्र में तीन सौ बयासी किलोमीटर की दूरी तय करेंगे राहुल गांधी। कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा शनिवार को छाछठवें दिन राहुल गांधी के नेतृत्व में हिंगोली के शेवाला गांव से शुरू हुई। यात्रा 20 नवंबर को मध्य प्रदेश पहुंचेगी। cm yogi आदित्यनाथ ने दिए निर्देश, हर जिले में बनेंगे डेडिकेटेड हॉस्पिटल। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने शनिवार को एक उच्चस्तरीय बैठक में डेंगू व अन्य संचारी रोगों की रोकथाम के प्रयासों को और तेज करने के निर्देश दिए हैं। सीएम ने कहा कि हर जिले में डेडिकेटेड डेंगू अस्पताल एक्टिव किए जाएं। पांच एकड़ जमीन पर बनेगा बांके बिहारी मंदिर कॉरिडोर। आईआईटी के विशेषज्ञ तैयार करेंगे डीपीआर। मथुरा में वृंदावन के ठाकुर बांके बिहारी मंदिर के लिए कॉरिडोर योजना लगभग फाइनल हो गई है। सूत्रों के अनुसार पांच एकड़ जमीन पर कॉरिडोर बनाने का प्रस्ताव तैयार हो गया है। मंदिर के लिए जमीन ठाकुर श्री बांके बिहारी मंदिर की निधि से खरीदी जाएगी।
आप देख रहे हैं Janwani news top 20, sponsored by Shobhit university Meerut.
Shobhit University, empowering nation through education.
ठग सुकेश ने फोड़ा एक और लेटर बम। केजरीवाल सत्येंद्र जैन को पॉलीग्राफ टेस्ट कराने की दी चुनौती। जेल में बंद ठग सुकेश चंद्रशेखर का एक और लेटर बम सामने आया है। सुकेश ने अरविंद केजरीवाल और सत्येंद्र जैन को पॉलीग्राफ टेस्ट कराने की चुनौती दी है। सुकेश ने कहा कि इस टेस्ट की लाइव प्रसारण की जाए ताकि सच देश के सामने आ सके। भाजपा में टिकट बंटवारे पर खींचतान जारी, सांसदों और प्रदेश पदाधिकारियों के बीच हुई नोकझोंक। दिल्ली निगम चुनाव में टिकट बंटवारे को लेकर भाजपा में जबरदस्त खींचतान जारी है। प्रदेश चुनाव समिति की हुई पहली बैठक में अधिकतर सांसदों व प्रदेश पदाधिकारियों के बीच टकराव बना रहा। महिला सुरक्षा के लिए धामी सरकार ने उठाए अहम कदम, ऐप लॉन्च कर सीएम ने बताए फायदे। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने शनिवार को सचिवालय में उत्तराखंड पुलिस ऐप के अंतर्गत कार्यरत महिलाओं के लिए स्व रजिस्ट्रेशन सुविधा का शुभारंभ किया। महिलाएं उत्तराखंड पुलिस ऐप में दिए गए विकल्प गौरा शक्ति से अपना रजिस्ट्रेशन कर सकती हैं। राजस्थान को लेकर कांग्रेस आला कमान लेगा जल्द फैसला, आचार्य प्रमोद कृष्णम ने जयपुर में किया दावा। कांग्रेस नेता आचार्य प्रमोद कृष्णम शनिवार को जयपुर पहुंचे। इस दौरान उन्होंने विधानसभा अध्यक्ष सीपी जोशी से मुलाकात की। इसके बाद आचार्य प्रमोद कृष्णम ने कहा कि राजस्थान को लेकर आला कमान जल्द बड़ा फैसला लेगा।
तेरह नवंबर को झुंझुनू में जुटेंगे भाजपा के 400 दिग्गज, उपचुनाव को लेकर बनेगी रणनीति। भाजपा राजस्थान में गहलोत सरकार की चौथी वर्षगांठ पर घेरने की तैयारी में है। विधानसभा उपचुनाव को लेकर आम चुनाव 2023 तक की स्ट्रेटजी तैयार करने के लिए भाजपा नेता राजस्थान में जुटेंगे। जर्मन शेफर्ड कुत्ते ने सात साल की बच्ची पर किया हमला, चेहरे पर गहरे जख्म, हाथ पैर में भी काटा। फिरोजाबाद में खेल रही बालिका पर जर्मन शेफर्ड कुत्ते ने हमला कर दिया, जिससे बालिका गंभीर रूप से घायल हो गई। घटना के बाद क्षेत्रीय लोगों ने आक्रोश जताया है। पीड़ित बालिका के परिजन ने पुलिस को तहरीर दे दी है। मुंबई एयरपोर्ट पर रोके गए शाहरुख खान, कस्टम ड्यूटी नहीं चुकाने पर हुई पूछताछ। बॉलीवुड अभिनेता शाहरुख खान और उनकी टीम को मुंबई एयरपोर्ट पर कस्टम विभाग ने शुक्रवार की देर रात रोक लिया। लाखों रुपए की कीमत की घड़ियों को भारत में लाने और कस्टम ड्यूटी नहीं चुकाने की वजह से शाहरुख खान से पूछताछ की गई। यूपी में पुलों की जांच पूरी, 25 पुल असुरक्षित, सबसे ज्यादा मेरठ में सात और चंदौली में मिले चार पुल। यूपी में योगी सरकार ने सभी पुलों के जांच के आदेश दिए थे। पाँच हजार दो सौ तिरासी पुलों की जांच के बाद राज्य की 25 पुल असुरक्षित पाई गई हैं, जिसमें मेरठ में सबसे ज्यादा सात पुल असुरक्षित मिले हैं। साथ ही चंदौली के चार, मिर्जापुर और प्रतापगढ़ में दो दो पुल असुरक्षित मिले हैं। पूर्व मंत्री हाजी याकूब के विदेश भागने की आशंका, दस बैंक खातों से खुलेगा राज, गिरफ्तारी के लिए दबिश जारी। पूर्व मंत्री याकूब कुरैशी, उनकी पत्नी संजीदा बेगम, बेटे इमरान फिरोज समेत सात लोगों की तलाश में छापेमारी जारी है। वहीं पुलिस को दस बैंक खाते मिले हैं। सीओ किठौर अमित कुमार राय का कहना है कि विदेश भागने की आशंका के चलते याकूब का परिवार समेत लुकआउट नोटिस जारी किया गया है। मेरठ के नायरा पेट्रोल पंप का नया खेल उजागर, खाला पार के सलीम ने लगाई थी हैकिंग चिप। मेरठ में तेल का खेल कराने वालों के खिलाफ एसटीएफ ने तो सबूत जुटाए, बावजूद थाना पुलिस विवेचना में साक्ष्य शामिल नहीं कर रही है, जिसको लेकर पुलिस की विवेचना पर गंभीर सवाल उठ रहे हैं। मेरठ में तेल के खेल में थाना पुलिस की भूमिका पर लोग संदेह करने लगे हैं। पुलिस के मुताबिक जेल जाने से पहले पंप मालिक अवनीश गोयल ने बताया कि मुजफ्फरनगर के खालापार निवासी सलीम ने मशीन को हैक करने के लिए चिप लगाई थी, जबकि मैकेनिक देवेंद्र उर्फ सत्येंद्र ने मशीन में मदरबोर्ड लगाया था।
सलीम को पुलिस ने अभी तक नामजद तक नहीं किया। नायरा कंपनी के पेट्रोल पंप पर मिलावट और घटतौली के खेल की विवेचना कटघरे में खड़ी है। नौ दिन बाद मुकदमे में धोखाधड़ी और आईटी एक्ट की धारा बढ़ाकर पुलिस ने केस डायरी कोर्ट में पेश कर रिमांड की अर्जी लगाई, जिस पर कोर्ट में सुनवाई हुई, लेकिन रिमांड पर निर्णय नहीं हो सका। सोमवार को फिर सुनवाई के लिए तारीख लगी है।
आप देख रहे हैं Janwani news top 20, sponsored by Shobhit university Meerut.
Shobhit University, empowering nation through education.